Bigg Boss 18 ओ भाई साहब दोस्तों, सारा ने आज दोस्तों विवेन के पीछे क्या क्या बोल दिया दोस्तों, पूरा एक्सपोज किया Vivian Dsena को। लेकिन फिर भी विवेन ने कूल और कामली हैंडल किया सब कुछ आज। सारा ने ये बोला कि विवेन की जो फ़र्स्ट वाइफ थी वाबिस, वो सारा की दोस्त थी और वाबिस बोलती थी सारा को कि विवेन जो है वो वाबिस को मारता मारता था, कि विवेन जो है वो अपनी वाइफ को मारता था पहले, है ना। तो ये सब सारा बोल रही थी आज, वो भी किसको, शिल्पा जी को, है ना। शिल्पा जी को वो बोल रही थी सारा कि उसकी एक्स जो थी फर्स्ट वाइफ वो मेरी दोस्त थी और वो मुझे बोलती थी कि विवेन जो है वो मुझे मारती थी। तो ये सब जो है वो बोल रही है। अब दोस्तों विवेन की जो सेकंड वाइफ है नौरन अली, अब इस पे वो क्या बोलना चाहेगी मुझे देखना है, क्योंकि ये बहुत गलत इल्जाम लग रहा है विवेन के ऊपर, है ना। क्योंकि स्टोरीज में ये आया था कि विवेन ने वाबिस को किसी और के साथ देखा था, किसी और लड़के के साथ देखा था वाबिस को। विवेन का ये स्टोरी आया था आर्टिकल में, विवेन ने ये बोला था जब उनका डिवोर्स हुआ था, फर्स्ट डिवोर्स। लेकिन अब सारा बोल रही है कि विवेन जो है वो मारता था अपने फर्स्ट वाइफ को, इसीलिए वो लोग अलग हुए, ये सब बात कर रही है सारा। ऊपर से सारा ने विवेन के ऊपर जो है कचरा फेंक दिया है, कल आपको देखा जाएगा। सारा ने जो है पहले बेडरूम को उथल पुथल मचाया उसने, इसके बाद ईशा पे हमला किया, फिर अविनाश पे खाना फेंका, इसके बाद दोस्तों उसने जो है सारा ने विवेन के ऊपर कुछ कचरा फेंका है बहुत जोर से। वो कल आप देखेंगे सारा ने आज पूरी हदें पार कर दी दोस्तों, मतलब क्या क्या बोल रही थी वो आज। रजत भी दोस्तों मतलब क्या क्या बोल रहा था उसको, आ, मतलब रजत जो है वो विवेन को बोल रहा था आज, साले तेरे को ओसीडी है, है ना, तेरे को ओसीडी है ज्यादा, तुझे दिखाता हूं मैं, तू इस घर में कैसे रहेगा अब, ऐसा बोल रहा था रजत विवेन को कि तू लड़कियों के छूने से नहीं खाता है साले, कल क्या कर लिया था तूने जब मैंने तेरा बेड ले लिया था। रजत ये बोल रहे थे कि कल तू क्या कर रहा, क्या कर लिया तूने जब मैंने तेरा बेड ले लिया था सोने के लिए, तू कहा था कुछ पा नहीं पाया, तू कुछ नहीं कर पाया, तू सिर्फ औरतों पे हाथ उठाता है कमजोर कहीं का। तो रजत ने विवेन को ये सब बोला कि तू जो है कमजोर है, औरतों पे हाथ उठाता है। और ये सब भी सारा ने बोला कि तू अपने पहली बीवी को ये मारता था, लेकिन सामने क्यों नहीं बोला सारा ने ये चीज विवेन के, है ना। और एक चीज विवेन आज ग्रीन टी बोला, सारा जी आप ग्रीन टी दे दीजिए, ये कॉमन राशन है। लेकिन सारा ने यहाँ पे बात पलट दिया और बोला पहले तमीज से बात कर, लेकिन विवेन तमीज से ही बात कर रहा था। विवेन ने बोला ग्रीन टी दे दीजिए, लेकिन सारा ने बोला, तूने बोला कि सारा बोल रही है कि तूने दे दीजिए नहीं बोला, तूने बोला ग्रीन टी दे, ऐसे विवेन ने बोला, सारा बोल रही है। लेकिन नहीं, विवेन ने बोला ग्रीन टी दे दीजिए, लेकिन सारा बात घुमा के वो कर रही थी और ग्रीन टी चुरा रही थी। एक्चुअली सारा का गेम ओवर हो चुका है ना, कोई कंटेंट नहीं है, वो बहुत फ्रस्ट्रेटेड है मुझे लग रहा है। सारा जो है वो अंदर से बहुत फ्रस्ट्रेटेड है मुझे ऐसा लग रहा है। I think वो अपने शादीशुदा जिंदगी से मुझे लग रहा है खुश नहीं है।
आरफीन के साथ दो बच्चे तो है उनके, लेकिन आई थिंक वो उनका एक झगड़ा जब हुआ था, जब आरफीन ने बोला था कि सारा जो है वो डिजर्व नहीं करती है यहाँ रहने के लिए, इस घर में, वो बहुत सॉफ्ट है है ना? ये बात सारा को चुभी थी और सारा ने बोला था आरफीन को कि मैंने तुमसे शादी किया था, तुमने मुझसे शादी नहीं किया था। जब ये बात सारा ने बोला ना, तब मैं समझ गया था सारा जो है वो खुश नहीं है अपनी ज़िंदगी से। आई थिंक आई थिंक मुझे लगता है, मैं सॉरी बोलना चाहूँगा, लेकिन उसने जैसे बोला कि मैंने तुम, मैंने आरफिन को चुना था शादी के लिए, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि सारा शायद आई थिंक वो खुश नहीं है इस रिश्ते से आरफिन के साथ। और इन इन मियाँ बीवी का ड्रामा चल रहा है, क्या चल रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा है। ये लोग ड्रामा कर रहे हैं, एक बोल रहा है माइंड कोच, सलमान सर ने तो माइंड कोच की धज्जियाँ उड़ा दी, अब बात ही नहीं करते उससे, क्या कोच है आप, है ना। <laughs> तो वही बीबी किंग ऑफ द वीक बन गया वो माइंड कोच हमारे आरफिन भाई। सारा का एविक्शन मुझे नहीं क्लियर होगा, आरफिन का मुझे लग रहा है एविक्शन होगा, क्योंकि सारा तो अब कंटेंट देने लगी है वो, अब उसको प्रूफ करना है कि उसका पति से ज्यादा वो डिजर्व करिए। अब सलमान सर तो सारे को नहीं छोड़ेंगे दोस्तों, कि वो अब ज्यादा ही पर्सनल हो रही है, वो विवेन के पीछे पास्ट लाइफ को बोल रही है। और विवेन और अविनाश बोल रहे थे आज शिल्पा जी को आप इस इस ग्रुप में आ जाइए, अच्छा होगा आपके लिए, है ना। और शिल्पा जो है वो पलटी मारेगी एक ना एक दिन, है ना। शिल्पा डबल गेम खेल रही है, वो इधर भी उधर भी गेम खेल रही है। और शिल्पा बोल रही है कि जो शिल्पा आई थिंक करण ही जीतेगा, क्योंकि शिल्पा बोल रही थी विवेन को कि तुम जो है गॉड ऑफ टाइम का वो उसको दे दो करणवीर को। इसके बाद आज श्रुतिका जो है बहुत हंस खुश हो रही थी जब रजत विवेन को वो कर रहा था, मतलब डांट रहा था, गाली दे रहा था। श्रुतिका जो है बहुत उछल उछल के हंस रही थी, और कर और कर, मतलब रजत जो है मतलब उसको वो कर रहा था ना, विवेन को गंदा गाली दे रहा था, ये कर रहा था। और विवेन ने बोला तुझे मैं बाहर छोड़ के आऊंगा। और अविनाश का तो एक डायलॉग फेमस हो गया, मुख्य द्वार का दरवाजा खुल जाएंगे आपके लिए। तो ये जो चीज है सारा जो कर रही है वो ठीक नहीं है, एक लिमिट तक किसी के पर्सनल लाइफ में ऐसे जाना जो है दोस्तों ठीक नहीं है, है ना। तो सारा ने यहाँ पर एक बहुत ही बुरा काम किया। वो तो नॉमिनेट करेगा विवेन ना, उसको जो लगता है Bigg Boss ने यहाँ पे गेम खेला, चारों को बचा लिया और बाकी चारों को जो उनके पसंद नहीं जिनको, उनको वो कर दिया, नॉमिनेट कर दिया, है ना। क्योंकि चाहत भी गलत ग्रुप में है। आज विवेन बोल रहा था शिल्पा जी को कि चाहत गलत ग्रुप में है, क्योंकि चाहत के लिए किसी ने हाथ ही नहीं उठाया उसको बचाने के लिए, आज देखा ना आपने, तो चाहत गलत ग्रुप में है। वही तो चुम को बचा लिया आज, देखा ईशा, एलिस और अविनाश ने चुम के लिए हाथ उठाया कि चुम को हम सेव कर लेंगे, क्योंकि चुम जो है वो फेक नहीं है, रियल है वो, है ना। पहले वो थोड़ा फेक कर रही थी चुम, लेकिन अभी वो रियल हो गई है, है ना, वो सुधर जाएगी। चुम वैसे ठीक है यार, वो सच्ची है, रियल है, मुझे ठीक लग रहा है उसका गेम अभी। पहले पहले मुझे उसका गेम फेक लग रहा था चुम दारंग का, लेकिन अभी ठीक लग रहा है उसका गेम, है ना। वो सब थोड़ा थोड़ा कम बोलती है वो, और नॉर्थ ईस्ट के लोग थोड़ा कम बोलते हैं, ज़्यादा नहीं बोलते, ये मुझे पता है, क्योंकि मुझे <laughs> नॉर्थ ईस्ट के लोगों के साथ मेरा एक्सपीरियंस है, तो वो लोग ज़्यादा बातचीत कम करते हैं वो लोग, है ना, वो लोग सुनते ज़्यादा है।
तो यहाँ पर दोस्तों और एक बात मैं यही सारा का बोलना चाहूँगा, उसने हदें पार कर दी है। अब दोस्तों अब दोस्तों सलमान सर को आना ही पड़ेगा विवेन के लिए सपोर्ट में, है ना। अविनाश तो आ गया सपोर्ट में, दलाल जब उसको मतलब दलाल जब विवेन को वो कर रहा था ना, वो इंस्टिगेट कर रहा था बार बार, तो अविनाश आया सपोर्ट में लड़ने के लिए, लेकिन ईशा गिर गई टक्कर खा के, है ना। तो ये सही नहीं हो रहा है। आई थिंक टाइम गॉड का टास्क जो है वो मटका जो है ना, मटका आपने देखा होगा गार्डन एरिया में लगा हुआ है, मटके में सर सब कंटेस्टेंट्स का फोटो लगा हुआ है, वो मटके को फोड़ना पड़ेगा आई थिंक. जो उसका मटका नहीं फोड़ेगा वही टाइम गॉड बनेगा, मुझे ऐसा लग रहा है। हर मटके में एक कंटेस्टेंट्स का तस्वीर लगा हुआ है, आप देखिएगा जाके उसमें लाइव फीड में, कल भी दिखाया जाएगा। उस मटके को जो तोड़ेगा, जिसका मटका टूट जाएगा वो जो है टाइम गॉड के लिए नहीं बनेगा, वो टाइम गॉड जिसका मटका रहेगा वो, है ना। एक देखिएगा, एक गार्डन एरिया को एक वो बनाया गया है, फार्मिंग एरिया जैसा बनाया चुक गया है गार्डन एरिया को, तो उसी हिसाब से टास्क होगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए। तो सारा ने तो बहुत गलत किया दोस्तों ये चीज़। चलिए थैंक यू भाई, किसी के फैंस को बुरा लगे तो सॉरी।